आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद ये मेरे जीवन का एक ऐसा चण एक ऐसा लमहा है जिसको शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता आज केस कारक्रम के आयोजक श्री गुरुत माराज देवकिष्न दास जी स्वामी श्री सद्गुरु महिंद श्री देव प्रसाद दास स्वामी जी सद्गुरु श्री धर्म बलब स्वामी जी श्री विजे भाई रूपानी जी सूबे के साबिख वजीर अला युवा दोस्त जुनों ने मुझे आप सब के बीच में यहां तक आने का पुल का काम किया राकिश दुदान सहब जो अफरिका में रह करके भारत राष्ट के लिए क्या कर सकते हैं इस चिंता में कई बड़े काम किये उन्होंने श्री लाल जी भाई पटेल सहाब उनके नाम के आगे नाम भी लिखा है और डाइमंड भी लिखा है लगता है एक ही बात बोल दूँ के वो डाइमंड है मुझे ये चिंता रहती थी और हर बार जहां जहां देश में जाके बोलता था तो एक ही बात बोलता था हमें बार बार कि जब ये तथा कतित तौर पर जूटे डॉकुमेंट और डेट के साथ भारत में ये पढ़ाया जाने लगा कि 15 अगस्ट 1947 को भारत आजाद हुआ था ये दुनिया का सबसे बड़ा जूट है किसी भी द्राश्ट और देश में अगर जूट बोलने और जूट सुनने की परंपरा शुरू हो जाए तो उसका अंत कोई नहीं रोक सकता लेकिन मुझे खुशी है कि 15 अगस्ट 1947 को मैकॉले ने बहुत सारे कॉर्वेंट बनाए उन कॉर्वेंट में क्या होता है सबको पता है ये कॉर्वेंट शड़ कहां से पैदा हुआ ये नहीं पता है लेकिन यहां आकर के गुजरात में जादातर राजों के जो राज है उसमें गुजरात के जादातर शेहरों में गया हूँ और ये एक इत्तफाक की बात है कि कोई शेर ऐसा नहीं है जहां मैं स्वामी नाराण मंदरों में न गया हूँ जब मैं उनको देखता था सुनता था तो मेरे मन में सवाल उटता था कि आखिर इतने बौधिक लोग इतने ग्यानी लोग इस भारत राष्ट को समर्पित लोग भारत की संस्कृती माननताओं परंपराओं के परती उनकी जाग रूपता तो हो सकता है कि भारत में लोगों ने हजारों स्कूल खोले हो बड़ी बड़ी डोनेशन की फीसली हो क्यों नहीं स्वामी नाराण मंदर के लोग इस देश में आधुनिक गुर्कुल क्यों नहीं खोलते लेकिन मैं कुछ कुछ सुनता तो रहता था लेकिन आज राजकोट आकर के मुझे पता चला कि आपने गुर्कुल की शुरुवात 1948 से ही कर दी थी इसलिए मैं अपने शब्दों में लिहास कम करता हूँ लेकिन माननता और परंपरा और किसी का सम्मान मुझे मेरे शब्दों से न गिरे इसकी भी कोशिश करता हूँ पूरे देश में कहता हूँ मैं ऐसा नही है कि आज में में गुजरात में राज़कोट में खड़ा हूँ तो ये बात कह रहा हूँ मुझे यहाँ से हेदराबाद जाना है वहाँ भी बोलना है और फिर करनाटक जाना है वहाँ भी बोलना है मैं बानता हूँ कि गुजराइत के लोग इमानदार लोग है और ये इमानदारी इसलिए है कि अगर भूत काल में कोई गलती हो गई हो दो अक्टूबर वाली तो गुजराइती अपनी भूल का सुधार कर लेते हैं दो हजार चौदा में इसलिए जब समाज सच बोलने लगता है सच को सच सुईकार करता है और समाज के अंदर इस चीज की लालच की धार्णा समाप्त हो जाती है कि मैं वो बोलू वो पहनू वो कहूं जिससे मेरा शत्रू खुश हो जाए शत्रू के अनमोदन की चिंता से जब समाज बाहर निकल जाता है तो चानक बन जाता है इसलिए आज मुझे खुशी है कि राज कोट में इतनी बड़ी संख्या में यहां लोग आई हुए हैं और इतने सारे संथ बैठे हुए हैं मुझे इस बात की खुशी है कि अब गुरकुल में चालक पैदा हो रहे हैं चाटुकार पैदा नहीं हो रहे हैं इसलिए आज भी सबसे ज़्यादा जरूरत है कि आप किसी पे निर्भर न रहें जब राष्ट देश पर निर्भर हो जाता है तो चाटुकार और चाटुकारों की जमात संसद में पहुँचने वाले लोग राष्ट को तोड़ने और राष्ट को समाप्त करने वाले नियम और कानून बनाते हैं और पूरा समाज ये समझता है कि सब कुछ सत्ता के पास है इसे जो भी कुछ होगा वो सत्ता में जाकर ही होगा मैं आज मानता हूँ कि जो समाज ये सोचता है उसको एक बार सिर्फ इस बात का बोद कराना है सत्ता बहुत छोटी सी चीज़ है मैं खुले रूप में कहता हूँ जिस दिन भी भारत का सनातनी समाज अपनी सामुहिक शक्ती का प्रदशन करेगा सत्ताएं आपकी चोखट पे नाक रखड़ेंगे इसलिए सत्ताओं ने सत्ता बनी रहे इसलिए राष्ट के सरोकारों को मान्नताओं को परंपराओं को आदर्श को संस्क्ती को तबियत से रौनदा और आपको अगर ये बोद होने लगा कि राष्ट बड़ा है देश छोटा है इसलिए लोग राष्ट और देश में भी फर्क नहीं समझते इसलिए दिन राथ चिंता करते हैं देश भक्त बनना है राष्ट भक्त बनिये देश भक्त बनने की आवश्यक्त नहीं है जो राष्ट भक्त होगा वो देश बचाएगा लेकिन देश भक्त राष्ट बचाएगा इसकी गारंटी नहीं है देश एक छोटा सा भूमी का टुकड़ा है उसकी सरद हैं, बाउंडरी है उसकी रक्षा करने के लिए सैना है देश की ववस्ता चलाने के लिए संविधान है, संसद है विधान सबाय है वो किसी नियम कानून से बनी हुई है कहीं कोई कानून है, कहीं कोई नियम है और जब तक वो सत्ता में रहेंगे, उन नियम कानून से उन्हें बने रहना है और जब सत्ताएं संसद में बैठ करके राष्ट को तोड़ने वाले नियम बना देती है तो फिर राष्ट नहीं बच्टा इसलिए राष्ट को कोई सत्ता नहीं चला सकती कोई प्रधानमंत्री नहीं चला सकता राष्ट को समाज चलाता है राष्ट को मेरी परंपराई चलाती है और ये कोई भावनात्मक स्टेट्मेंट नहीं है ये शुद्ध साइंस पे है देश में रहने के लिए किसी को टेक्स देना है हाउस टेक्स देना है नेम खानून मानने है सड़त पे चलने का खानून मानना है आपके जीवन میں देश का मातर दो या तीन परसेंट जीवन सिर्फ आपको देश के लिए होता है लेकिन आपकी माननताएं और परंपराएं देश की ना कोट तै कर सकती है ना संसत तै कर सकती है और हमारी खामोशी ने ये होने दिया इसलिए भारत के आदुनिक निर्माताओं ने एक सम्विधान बनाया सम्विधान को बड़ा पूजा जाता है सम्विधान एक किताब है कोई गरंथ नहीं है लेकिन उसी सम्विधान में ऐसे ऐसे महापाप हुए है कि शायद सत्ता में बैठने वाले लोग नहीं बोल सकते उनकी संकट है लेकिन जो सत्ता से उतर के नीचे आ गए हो उने खुले रूप में बोलना चाहिए वो नहीं बोलते है इसलिए संविधान आपके ना देश की रक्षा कर पा रहा है ना राश्ट की रक्षा कर पा रहा है और कोई हजारों साल नहीं हुए मात्र कलपर्सों की बात है इतिहास में दस साल, बीस साल, पचास साल एक लमे के बराबर होते हैं एक छड़ के बराबर होते हैं और जो कुछ हमारे पूरवज सनातनी हिंदू समाज को मैसेज देना चाहते थे उस कठिन परिस्तितियों में भी तब भी वो काम करके गए लेकिन हमने उन हीरोस का कभी नाम नहीं लिया हमने समझा सब कुछ फूल वाले चचाई करके गए हैं उससे आगे सोचा नहीं हमने कभी ना उस पर कभी चिंता जाहिर की ना उनको हमारे समाज में उन बातों को रखने की कोशिश की और अगर हमने कुछ-कुछ बातें बताती होती है तो आज हमारी ये दुरगती नहीं होती है आज धरले से इस देश में मदर्सों की बोचार आई हुई है बीका नेर से लेके जैसल मेर के बॉर्डर पे हजारों मदर्से खुल रहे है मदर्सों और गुर्गुल में फर्क क्या है गुर्गुल में शिक्षाल और ग्यान लेने के बाद चानक पैदा होते हैं और वो चानक हवाई जास कैसे उड़ाया जाए इसकी विधी निकालते हैं और मदर्से में एरपोर्ट कैसे उड़ाया जाए इसकी किताब पढ़ते हैं दोनों में फर्क है इसलिए आज जो सामने आपके युद्ध है हो सकता है राजनितिक लोग इसको न बोलते हूं युद्ध आपके दर्वाजे पे खड़ा है शत्रू आपके दर्वाजे पे खड़ा है और अगर हम उसे नहीं पहचानना चाते तो 14 अगस 1947 हुआ कश्मीर हुआ बंगाल हुआ और देश के हर कौने में हर सड़ के उपर कभी निकिता हो रही है कभी अंकुर हो रहा है कभी कृष्ण गढ़वार हो रहा है कभी कृष्ण नंदन हो रहा है कभी रूपेश पांडे हो रहा है कहीं श्रद्दा हो रही है यह हर गली में हो रहा है इसकी खबरे नहीं दी जा रही सवाल सबसे बड़ा यह है कि आज जरूवत क्या है जरुवत इस बात की है कि आप राष्ट की मानताओं परंपराओं की तरफ जिस दिन लोटेंगे तो अभी तो बीस राजों तक चानक पहुँचे हैं अभी कुछ राज और बचे हैं और सत्ता पे जो भी बैठे अपना भी बैठे अगर तो उससे अपने निजी काम मेरे भाई का काम, मेरे चचा का काम, मेरी सडक ये सडकें बनती बिगडती रहेंगी अगर राष्ट तूट गया तो जो जो आकराम ता यहां आये थे वो आज आपके बीच में बैठे हुए हैं इसलिए एक डॉकुमेंटरी तयार की है सौमी जी ने मुझे उसको दिखाया गया मैंने बहुत प्रेम से उसको देखा उसमें सिर्फ मुझे एक ही बात ऐसी लगी के जिसे लगा कि मुझे सब के सामने कहनी चाहिए क्योंकि अगर मैं यहां नहीं कहूंगा तो दुनिया कहेगी कि आप सारे मंचों से बोलते हैं आपने राज कोट में स्वामी नारायन मंदिर के इतने बड़े भव आपने क्यों नहीं बोला और यहां इसलिए बोलना जरूरी है कि हो सकता है रिसर्च में कहीं कोई छोड़ी सी कमी रह गए हो या एक जो परंपरा चल रही है आपने उसी को द्यान में रखा 15 अगस्त 1947 को भारत आजाद नहीं हुआ है यह सबसे बड़ा पाप और जूट है दुनिया का कोई डोकुमेंट नहीं है और जो लिखा हुआ है उसको हम पढ़ते नहीं है 15 अगस्त 1947 को भारत की धर्ती के डोट तुकड़े हुए थे साड़े दस लाक हिंतुओं की हत्याएं और उनके उपर यह देश आजादी का जशन मना रहा था जब दिल्ली में जंडा फेराय जा रहा था उसी समय पूरे पंजाब में हजारों महलाओं के साथ आता ताई आकरांता जिहादी रेप कर रहे थे और परदे लगा दिये गए थे दिल्ली में के यह आवाजें और यह चितर दिल्ली को पता ना चले और आप कहते हैं आजाद हुआ था 15 अगस 1947 को जो बिटिश सामराज का आखरी वोईस रॉय था जिसे आप लॉर्ड लुईस माउंट बेटन के नाम से जानते हैं दुनिया में कहीं ऐसा हो सकता है कि जिन आकरांताओं ने आपको गुलाम बनाया आपकी शिक्षा पंदिती को रोंदा आपके मंदरों को रोका आपकी आस्थाओं को रोंदा उन्हीं का आखरी वोईस रॉय तताकतित 15 अगस 1947 को पहला भारत का गवर्णर जनरल बन गया और हमारी बीमारी हमारी गुलामी इतनी दूर तक है कि भारत की संसद में और भारती राजनीती में सत्ता से दूर एक आदमी ने एक आंदोलन खड़ा किया वो बिहार और यूपी के बॉर्डर पे एक जगे है छोटी सी सत्याब जारा वहां से चला और भारत की सत्ता पे बैठने वाले एक लोकतंद्र द्वारा चुने गए एक नेता ने जब ताना शाही रुक अपनाया तो उसने जनादोलन का रास्ता तै किया और सत्ता को घर भेंगा इसलिए मैं आपको वो बात बताना चाहता हूँ जहां से हमें दुनिया के सामने तन के खड़े होने में थोड़ा शर्म महसूस होती है यह सवाल आप जब पूछे जाते हैं आपसे जब आप विदेशों में होते हैं हम इंदुस्तान में बैटके बहुत सारी बड़ी बड़ी बाते कर सकते हैं जो भारत का आखरी वोईस रोई था उसको आप तब समझेंगे जब इटावा नाम की एक जगे उत्तर प्रदेश में है वहाँ एक कलेक्टर था यह जो बिटिश साशन के लोग थे उनका एजंडा क्लियर था लेकिन हमारे यहाँ लोग दरबारी जादा थे उन्नीज अठारा सो सत्तावन में जतुब शशक्त करांती हुई और मेरट के अंदर एक बलिया का पुत्र जो 30 जन्वरी को पैदा हुआ था उसने बंदुख उठाई और अंग्रेश के सीधे गोली मारी जिसे आप मंगल पांडे के नाम से जानते हैं दुर्भाग देखिए अंग्रेश समझ गया कि भारतियों को पता चल गया है कि गोली कहां चलानी है 1857 के बाद बिटिस सामराज में बैठने वाले यहां और इंग्लेंड में बैठने वाले लोगों ने एक तै किया कि ये घटना दुबारा भारत में न हो इसलिए देखिए हम सब ने बच्पन में ये पढ़ा लेकिन कभी इस तरफ ध्यान नहीं गया हमारा और उसके बाद विचार किया गया कि इसके लिए क्या किया जाए 1857 की घटना में बिटिस सामराज और हिंदुस्तान का सनातनी हिंदू आमने सामने था वो समझ गये थे कि हम गिंती में कम हैं अगर ये आग पूरे देश में पहल गई तो एक भी बिटिश नहीं बचेगा इसलिए उन्होंने प्लानिंग की और प्लानिंग करके 1885 में इटावा नाम की एक जगे में एक कलेक्टर था अंग्रेज और उसको ये जिम्मा सौपा गया लोगों को पता ही नहीं चला और आज भी हम उस जूट में जी रहे हैं उस इटावा के कलेक्टर को काम दिया गया कि किसी भी तरीके से भारत का जनमानस अंग्रेजों के खिलाफ शशत्र करंदी न कर पाए इसका विचार हुआ और उस इटावा के कलेक्टर ने पूरे प्रेजेक्ट को इंतिजाम किया और 1885 में एक बिटिशर एक अंग्रेज ए ओ धुम ने कॉंग्रेज पार्टी की स्थापना की कि हमीने तुमें घुलाम बनाया है हम तुमें आजदी दिलाइंगे और उन्होंने भारत के अंदर उन चाटुकारों को पकड़ा कि कैसे इनको आगे बढ़ाया जाए और पाँच पाँच बिटिशर इंडियन नैशनल कॉंग्रेस के अध्यक्ष रहे और ये सिलसला चलता रहा और आज हम उस मोड़ पे खड़े हैं कहां से चली थी वो और कहां आके पहुँची लेकिन सवाल सबसे बड़ा ये है कि क्या हम आज भी अपने निजी स्वार्थों से अपनी जाती से अपने रंग से उपर उठना चाते हैं या नहीं चाते हैं लहाज़ा मैं मानता हूँ कि अगर 1946 की उन पांच घटनाओं को देश को बताया जाता तो मैं मानता हूँ कि संचार करांती के इस दौर में हर बच्चे को ये पता होता कि हमारी आज जो दुर्गती हो रही है अंग्रेज चले गए वो फिजीकल रूप में चले गए लेकिन आज भी अंग्रेजों के दर्बारी देश के सनातनी हिंदू को ग्यान दे रहे हैं और मुझे खुशी है कि आपने उसे अंग्रेजी की शिक्षा नहीं दी वो सेंट स्टिवन में नहीं पढ़ा सेंट फिदेलिस में नहीं पढ़ा आपने उसे खांटी की बोरी पे बिठा करके जो शिक्षा दिये वो ही पूरी दुनिया को बता रहा है कि अगर चानक बनना है तो बोरी पे बैठ जाओ तो ये दुनिया में जो सवाल खड़े हो रहे हैं कि भारत के अंदर इंटॉलरेंस पैदा हो गई है हाँ इंटॉलरेंट होना हम पागलों देश के तोड़ने वालों के खिलाफ इस गली गली में हत्याओं का सिलसला चलाने वालों के खिलाफ हम उन मदर्सों के खिलाफ जहां अलजवाईरी पैदा होते हों जहां अजर मसूद पैदा होते हैं उसके खिलाफ इंटॉलरेंट है हमारे हाँ आज की इस्तिती ऐसी है कि आज संचार करांती के दौर में सब कुछ आप साफ साफ नहीं कह सकते खास दो जब सत्ता में आप संविधान की शबत लेके बैठते है लेकिन इतने लंबे समय में मैंने पहली बार देखा कि सत्ता का मुखिया अपनी बातों को लाइनों के बीच में से कहता है जो समझ जाते हैं वो काम पे लग जाते हैं वो आरेसिंसिंग, जीडी बक्षी, सुशील पंडित ललिद दंबरदार, प्रोफेसर कपिल कुमार प्रोफेसर पवन सिना बन जाते हैं और जिनकी समझ में नहीं आता वो टिकेट की लाइन में खड़े हो जाते हैं उसने कहा साफ साफ कहा शपत लेने के बाद कि ये जो गंदगी है जो हम इदर उदर करते हैं इसके खिलाफ हमें इंटॉलरेंट होना है गुजरातियों की तो जादा समझ में आती होगी उनकी भाशा क्योंकि पंदरा साल की ट्रेनिंग के बाद आप इने भेजा है उसको इसलिए आप जादा समझते हैं उसने जब ये कहा कि हमें गंदगी के खिलाफ इंटॉलरेंट होना है तो सिर्फ उसने सडक पे पड़ी हुई गंदगी के खिलाफ नहीं कहा उसने कहा कि इस देश में 20-25 करोड गंदगी लिए घूम रहे हैं उनके खिलाफ इंटॉलरेंट होना है इसलिए उननीस सो चलाज़ बस दो मित टाइम इस रुनिंग आउट समय कभी नहीं भागता है समय रोज ही इसी तरह भागता है हमें आफ मौका कभी कभी देते हैं इसलिए इतने सारे लोग हैं और इतने प्रबुद्द लोग हैं इतने ग्यानी लोग हैं मैं समय की मर्यादा में रहूंगा और इसलिए भी रहूँगा कि जिस अनुशाशन के साथ ये किशले कई दिन से ये चल रहा है उसमें मुझे अपना अनुशाशन बरकरार रखना चाहिए लेकिन मैं सिर्फ दो तीन बात कहके अपनी बात समाप्त करता हूँ सनातन अनादी अनादी काल से है जब से इस शष्षी का निर्माड हुआ होगा इस बीच में कोई 1400 साल पहले आया कोई 2000 साल पहले आया 1400 साल पहले जो आये उनका भी कोई नभी था 2000 साल पहले आये उनके भी कोई इशू थे उनकी भी कोई किताब थी मजब के आने का मजब के जाने का नभी के आने का नभी के जाने की सब की डेट है सनातन न पैदा हुआ है न सनातन को कोई मार सकता और ये भी शष्षी का नियम है जो पैदा हुआ है उसका मरना निश्चित है उसको मारने के लिए किसी को आने की आवशक्ता नहीं है वो खुद मर रहा है इसलिए आपको ग्यान कौन दे रहे हैं आपको कौन ग्यान दे रहे हैं जो चौदा सो साल में अपने साइस का पजामा नहीं बना पाए वो भारत के लोगों से कहते हैं ताजमल हमने बनाया है वो डिक्टेट करने इंटम्स इसलिए आज अपने उपर गर्व करने का समय है अपनी संस्कृति के उपर अपने आदर्शों के उपर अपनी मानताओं के उपर गर्व करने का समय है लेकिन आज मेरे मन की एक बात पूरी हो गई है इसलिए शायद अब मैं किसी मन से ये बात नहीं कहूंगा गुजरात के राजकोट शहर में स्वामी नाराइन मंदिर के तमाम संतों ने एक आदर्श पूरी दुनिया को दिया है और उस आदर्श में उस घटना का मैं प्रतक्ष गवा बना इसके लिए मैं आप सब लोगों का जिनोंने मुझे बुलाया है या जो मुझे सुन रहे हैं उनका मैं तहे दिल से धन्यवाद इसलिए करता हूँ गुरकुल सुनते थे गुरकुल देखते थे चालक के दौर का भी गुरकुल हमने देखा और गुरकुल देखा तो गुरकुल में ऐसे लोग पैदा हुए लेकिन मैं इसलिए खुश हूँ कि सनातनी हिंदू समाज की बेटियां माएं बहने जब सिनेमा से ये तै करती है कि सुन्दर्ता की परिवाशा तैमूर की अम्मी है आज आपने इस जगा से एक बहुत बड़ा हवन शुरू किया है और मैं ये बात मेरी किसी से हुई नहीं है मेरी अपने मन की बात है जो लोग भी इस सबागार में बैठे है और ये बात अमरिका से लेके दुनिया बर के शेरों में जा रही है अगर गुजराती तै कर ले और जिसका शुभारम यहां से हुआ है जो जिस इस्थिती में है एक रुपे से लेकर के पांच करोड दस करोड जिसकी इस्थिती है वो दे क्योंकि भारत में पहली बार बेटियों के लिए गुरकुल बनानी की शुरुबात की गई है आप अपने निजी सुारतों से उपर उड़ चुके है इसलिए पच्चिस साल से दुनिया बर की ताखते लगी हुई है कि कहां से ये पैदा होकर के दिल्ली में चौदा में आया फिर उन्निस में एक गया और ये सिलसला जारी है इसे जारी रखिए अभी अगर मगर करने का समय नहीं है उसकी जाती क्या है वो बोलता कैसे है क्या करता है हम यही जानते हैं कि जो जिस भाषा में समझना चाता है वो उसी भाषा में समझा देता है गुजरातियों ने जो लाइन रखी है उस लाइन के कारण ही किसी को गलत फहमी नहीं होनी चाहिए गुजरातियों ने भारत के सत्ता को एक रास्ता दिखाया है कि अगर राष्ट की चिंता करोगे तो जितनी बार पांस साल में वापस आओगे तुम्हें भरपूर समर्थन के बाद वापस दिल्ली भेजेंगे आपने चौदा पैदा किया आप अपनी उस पुरशार्थ को देखिए उस तेज को देखिए चौदा के बाद मातर तीन साल के अंदर एक राज जिसकी जन संग्या पाकिस्तान से भी जादा है उस राज में तीन साल में लोगों को ये चेतना पैदा हो गई कि अब चाटू कारों को उत्तर प्रदेश की गद्धी पनी बठाना है एक संथ को बठाना है और वो संथ ऐसा संथ है कि सरकारी ओर्डर आने के बाद पढ़ने के बाद इसलिए निप्टा देता है कि वो जो कपड़े पहनता है उसमें जेवी नहीं है वो वही निप्टा देता है ये परंपरा आपने डाली है और आसाम में एक को खड़ा कर दिया है संत का मतलब ये कता ही नहीं होता कि गेरुए वस्र पहनने से लोग संत होते हैं ये मैं नहीं मानता संत किसी भी कपड़ों में आ सकता है उसकी आत्मा की तरफ देखिए कपड़ों पर मत देखिए इसलिए पूरे भारत में मेरी ये कोशिश है हमारी टीम की ये कोशिश है कि सत्ताओं के बीच में जब दूंद हो सत्ताओं के बीच में जब दौड हो तो दौड इस बात पे हो कि सत्ता में आने के बाद पहले सनातन का काम कौन करेगा ऐसे ही सत्ता का मुखाबला हो इसको जारी रखे मेरी आवाज उसको आपने स्वर देने के लिए यहां मुझे बुलाया इतना समान दिया मैं इसके लिए सच में बहुत आपका कृतग हूँ आपका धन्वात करता हूँ इस मुहिम में मेरी अगर आपको रात के एक बज़े भी जरूरत हो तो आप एक बज़े भी मुझे बुला सकते हैं मैंने ये सोच करके ये काम नहीं किया है के ये काम बेरोजगारी में करें नौकरी छोड़ के आया था कन्विक्षन के साथ शुरू किया है और एक ही कन्विक्षन है कि आजाद भारत का सम्विधान अगर 1976 में रात के अंधेरे में नेताओं को जेल में डाल करके सैकुलर बना दिया गया था तो मेरा सवाल है कि अगर भारत का सम्विधान सैकुलर है लिखित में तो फिर इस सैकुलर सम्विधान में Minority Commission क्यों है Minority Ministry क्यों है Satchar Commission क्यों है Places of Worship Act क्यों है फिर Wuff Commission क्यों है अगर ये सब को रखना है तो भारत को हिंदू राष्ट गोशित करना पड़ेगा बहुत बहुत धन्यवाद Thank you very much क्यों है